क्वेश्चन नंबर 14 बोलता है कि truck covers three equal distances. ध्यान देना है इक्वल डिस्टेंस फोकस है हमारे, 100 किलोमीटर का कोई खास काम नहीं है। एक जो है 200 किलोमीटर पर आवर से, दूसरा 300 से, फिर 600 किलोमीटर पर आवर से। हमें Average स्पीड ऑफ ट्रक बताना है ओवरऑल जर्नी में क्या होगा। तो एक जो स्पीड है वो कितना है 200 किलोमीटर पर आवर, दूसरा जो स्पीड है ये है आपका 300 किलोमीटर पर आवर, और जो तीसरा स्पीड है वो क्या है 600 किलोमीटर पर आवर। क्वेश्चन में जो बोला है कि वो इक्वल डिस्टेंस ट्रेवल करना है, तो डिस्टेंस का वैल्यू ऐसा ले लेते हैं ताकि सभी जगह से क्या है इंटीजर है, तो डिस्टेंस को हमने ना 600 किलोमीटर ले लिया। ध्यान रहे डिस्टेंस आप कुछ भी लीजिए फर्क नहीं पड़ता है। एस Average निकालना है, एस Average कैसे निकालेंगे, टोटल डिस्टेंस, तो 600 को 3 टाइम्स ट्रेवल किया, जब 200 के स्पीड से जाएगा तो 3 आवर्स लगेगा, 300 के स्पीड से 2 आवर्स लगेगा और इससे 1 आवर लगेगा। ऐसा लग रहा है ऊपर आ गया 1800 डिवाइडेड बाई सात, सात नहीं छः ना, तीन दो पाँच एक छः, तो टोटल कितना आ जाएगा 300 किलोमीटर पर आवर। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर आ रहा है 300 किलोमीटर पर आवर, जो कि ऑप्शन नंबर 4। उम्मीद है चीज़ें क्लियर होंगी, फिर भी अगर कोई डाउट रह जाए तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ लें। तो अगर ये वीडियो ने किसी भी तरह से आपको मदद पहुंचाई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पे सारे बेस्ट पीवाईक्यू का सोल्यूशन मिलेगा आपको डिटेल में। और अगर हम यहाँ पे कोई कॉन्सेप्ट डिस्कस करते हैं तो उठाएंगे बेसिक से, लेके जाएंगे टॉप तक। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए सॉल्यूशन के साथ और एक नए कॉन्सेप्ट के साथ।